यार एक चीस बताओ मुझे कि क्या ऐसा कभी आपने देखा कि फोन लॉंच ना हुआ हो और फोन जो है वो लिस्ट हो गया हो किसी साइट पे और सेल आउट भी होना शुरू हो गया हो तो दोस्तो ऐसा ही यहां पे कुछ हुआ है रेड्मी 9 के साथ में अभी जो है वो इसकी ग चल रहा है यहां पे दोस्तो आपको बता दूँ यह जो है रेड्मी 8 का जो है सकसर है रेड्मी 9 और दोस्तो अगर आप जो है इंट्रस्टेड हैं रेड्मी के बजट लेवल के स्मार्टफोन में तो आप जो है यहां पे इसका वेट कर सकते हैं आज की स्टूडियो में बत बिना इस दरीके शुरू करते हैं ये वीडियो दो और बात करते हैं रेड्मी नाइन की बट उससे बहले उस्तों को बता दूँ रेड्मी नोट नाइन प्रो मैक्स का मैं हापे जो गिव वे कर रहा हूँ अगर आपने अभी तक पाइटिसपेट नहीं किया तो जाहिए नाइन की दोस्तों यहाँ पर बात करें इसके ओवरॉल सबसे बहले बिल्ड की यहाँ पर आपको इस बार भी प्लास्टिक याने की पॉली कापनेट बिल्ड जो है वो दिखने मिलती थी तो दोस्तों आपको पता दूँ यहाँ पर आपको 6.53 इंच की वाटर ड्रॉप दिखने मिलेगी और आपको यहाँ पर जैसे बिल्ड यहाँ पर टीन कलर मिलेगे एक को पर्पल जो की ग्रेडियिंट लूक में होगा ओर बाकी जो दो कलरें ऑर एक आपको जू है ग्रेशिप्लेश ब्लैकिन की इस बार इसस बार जो साईड पे जो है वो कैमरा नहीं बलक जो हो रहा है 3G 32GB और 4G 64GB तो जब इंडिया में भी यह जो है वो लांच होगा तो जो इनी दो फेरिंट में यह जो है वो लांच हो जागा रेड्मी 9 अगर बात करो जो चैमरास की तो फ्रेंट जो सेलफी कैमरा होगा जो नौच में समाया होगा वो यहां पर जो आपको 8 रेड्मी 9 में और दोस्तो रीर वाली साइडी आपको यहां पूज़ा फिंगर प्रिंट सेंसर भी जो है वो देखने मुलेगा इसके अलावा दोस्तो आपको यहां पर बता हूँ इसके हर्ड यानि किसके प्रोसेसर के बारे में तो आपको वही सेम प्रोसेसर दिखने मिलत हालां कि इसके उपर अपना Redmi का MIUI रन होता दिखेगा आपको इसके अलावा दोस्तों आपको यहां पर Face Unlock का फीचर भी देखने को मिलेगा 3.5M का Audio Jack, Type-C Port भी मिलेगी और साथ ही साथ आपको 18W का Fast Charging का Support भी यहां पर देखने को मिलेगा बात करेंगर दोस्तों बैटरी की तो जैसे दोस्तों मैं आपको पिछली वीडियोस में बताई जा रहा हूँ आज कल हर किसी में आपको 5000 mAh बैटरी तो minimum मिले ही रही है तो इसमें भी आपको 5000 mAh की बैटरी जो है वो देखने को मिलेगी बात करें इसके overall weight की तो यहां पर जो है इसका weight होगा दोस्तों वो 198 grams का इसका जो total weight होगा variance के बारे में दोस्तों आपको बता दिया 3G, 32G और 4G, 64G यह दो weight में आपको जो है वो देखने को मिलेगा अब अगर दोस्तों बात करें इसके global launch और India launch के बारे में ग्लोबल launch जो है वो 25 June को पहले बताया जा रहा था बट दोस्तों अभी जैसे कि आपको बताए कि यार shopping site पे यार किसी phone का पहले आ जाना वो भी launch से पहले तो उसका क्या मतलब बनता है कुछ समय नहीं लगी बट फिर भी ये मान के चलो कि बहुत जल्द ये जो है वो global launch इसका जो है वो हो जाएगा और India में आपको जो है वो June end में जो है वो देखने को मिल जाएगा Redmi 9 इसके अलावा दोस्तों अगर बात करें इसके pricing की तो जो strong rumors जो strong leaks निकल के आ रही है वो ये हैं दोस्तों कि जो इसका 3G 32G वाला जो base variant होगा वो आपको यहाँ पे जो 8999 का जो है वो देखने को मिल सकता है और जो 4G भी 64G भी होगा वो दोस्तों 10999 यानिकि 11000 में जो है वो launch हो जकता है इंडिया में अगर यार इस price point पे जो है वो सच में launch हो गया ना तो यहाँ पे जो है doom मचा देगा और cdcd यह जो है टकर देगा realme के narzo 10 को क्योंकि आपको जो है उसमें same processor जो है वो देखने हो मिलता है same fast charging का support type c वगरा जो है वो सब कुछ देखने हो मिलता है वेरेस बस थोड़ा सा difference यह है कि उसमें आपको 48MP का quad rear camera setup देखने हो मिलता है वेरेस आपको यहाँ पे 13MP के साथ ने quad camera setup देखने हो मिलता है बाकी दोस्तो आप नीचे comment करके बताओ कि आपको overall इसकी specs, overall इसकी look कैसी लगी क्या आप इसका rate करोगे या नहीं सब कुछ जो है मुझे बताना उस तो नीचे comment में उमीद है दोस्तो आपको यह वीडियो जो है वो अच्छी लगी होगी अच्छी लगी हो तो ज़रूर से या like share and subscribe कर देना फर्स्ट आम इस चैनल पर हैं तो subscribe करने के सबस्तो बैल आइकन भी दाएना तभी आपको मेरे आने वाली सारी वीडियो की नोडिक्शन मिलेंगी दोस्तो मैं मिलता है आप से अगले वीडियो में तब तक के लिए वाइ टेक कियर